So hi everyone, welcome back my YouTube channel. So friends, आज की वीडियो में बात करने वाला हूं कि यूपी के अंदर जो भी गवर्नमेंट Engineering College है उसके कटअप के बारे में बात करूंगा कि फ्रेंड्स आपको JEE Main में Minimum कितना आपको परसेंटाइल आता है, तो कौन-कौन सा आपको कॉलेज जो कि यूपी के अंदर यानी कि AKTU हो गया, यूपीटीयू हो गया, ये सब में आपको कैसे आपको एडमिशन होगा उसका काउंसलिंग प्रोसीजर के बारे में बताऊंगा। और Minimum से Minimum आपको कितना marks रहता है, कितना आपका रैंक रहेगा या कितना आपको, अ, JEE Main में परसेंटाइल रहता है, उसके बेसिस पर कौन-कौन सा आपको कॉलेज मिलने वाला है। उसके बाद ये सब कॉलेज का आपको एवरेज एंड हाई पैकेज के बारे में बात करूंगा। तो जो भी है जैसे कि बीएटी झांसी हो गया, HBTU Kanpur हो गया, लखनऊ हो गया, तो इस सारा कॉलेज को मैंने बताने वाला हूं एक एक करके। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, आपको पता चल जाएगा कि Minimum हम मुझे कितना JEE Main में परसेंटाइल रहेगा, तो ये सब आपको कॉलेज मिलने वाला है। तो चलते हैं वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले अगर फ्रेंड्स आप लोग मेरे व्हाट्सएप ग्रुप में नहीं ज्वाइन है तो ज्वाइन हो जाइए। जो भी स्टूडेंट स्टेट के गवर्नमेंट Engineering College में एडमिशन लेना चाहते हैं, यूपी के अंदर जितने भी आपको गवर्नमेंट है वो सारा के मैंने जो भी अपडेट्स आता है, जैसे कि आप लोग का काउंसलिंग होता है UPSEE करके, यानी कि यूपी के जो भी स्टूडेंट रहते हैं और जो ऑल ऑफ इंडिया से रहते हैं वो सब के लिए आपको यहाँ पर जो कि एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप होता है, जैसे ही आएगा मैं आपको बता दूंगा। क्योंकि फ्रेंड्स आपको मैं बता दूं एक कि, कि आप लोग का, अ, जो काउंसलिंग का जो स्टार्ट होगा, जब भी इसका registration वगैरह होगा, आपको JEE Main session second के जब रिजल्ट आ जाता है, जैसे कि 25 अप्रैल के आप लोग का हो जाएगा और रिजल्ट आएगा, उसके बाद इन सभी को कॉलेज के लिए आपको स्टेट के गवर्नमेंट Engineering College के लिए काउंसलिंग स्टार्ट होता है, उसका registration. तो जैसे ही आएगा मैं बता दूंगा, तो आप लोग मेरे WhatsApp group and Telegram group में ज्वाइन हो जाइएगा। ओके, उसका भी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूँ। चलते हैं फ्रेंड्स, अब मैं बात कर लेता हूं कि आपको जो आपको यूपी के अंदर जो Engineering College है उसका क्या आपको परसेंटाइल जाता है, कितना उसका कट ऑफ जाता है। तो वीडियो को लास्ट तक देख लीजिएगा ताकि सारा इन्फॉर्मेशन यहाँ से आपको मिल रहे होंगे। तो सबसे फर्स्ट नंबर के जो कि आपको यूपी के अंदर आता है स्टेट के गवर्नमेंट Engineering College, top number का जो कि कॉलेज है आईआईटी लखनऊ है। इसमें मैं ब्रांच और जनरल जो रैंक है उसके बेसिस पर मैं बताऊंगा परसेंटाइल और marks, यानी कि आपको कौन सा ब्रांच के लिए क्या रैंक रहेगा, कितना आपको JEE Main में परसेंटाइल रहेगा, तो यहाँ पर आपको मिलने वाला है। ओके जी, तो सबसे पहले तो है सीएससी यानी कि कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग। ये लास्ट राउंड का मैं कटअप दिखा रहा हूं जो कि 40,830 पर ये बंद हो चुका था। कंप्यूटर साइंस के लिए 40,830 पर बंद हो चुका था। इसके लिए आपको 95 परसेंटाइल रहेगा तभी आपको मिलने वाला है, क्योंकि फ्रेंड्स इस बार नंबर ऑफ स्टूडेंट जो कि बढ़ भी गए हैं, इस बार के लिए लगभग 14 लाख सेशन दोनों को मिला दिया जाए तो चला जाएगा। इसीलिए मैं बता रहा हूँ कि इससे पार है तभी इसके बारे में सोचना भाई, नहीं तो अदरवाइज आपको यहाँ पर नहीं मिलने वाला है। मार्क्स के मैं बात करूं फ्रेंड्स तो 130 से 150 के बीच में आ रहे हो तो यहाँ पर पिछले साल के मैं डेटा के मैं बात कर रहा हूँ, ये सब जितना भी बनाया हूँ 2023 का है। इस बार नंबर ऑफ कैंडिडेट बढ़ेंगे तो आप मार्क्स में 5-10 आपको इंक्रीजमेंट करके चलना है। मैंने यहाँ पर देख सकते हो 130 जो कि लेकर 150 देख सकते हैं 130 यानी कि हार्ड पेपर आया होगा जिसके बेसिस पर इतना बन रहा था, और जो इजी पेपर था यानी 150 था उसके बेसिस पर आपको देखना होगा। तो इस बार भी वही रहने वाला है, easy to moderate by hard जो भी पेपर है उसके अकॉर्डिंग आपको इतना परसेंटाइल होनी चाहिए। अब मैं बात कर लेता हूँ कंप्यूटर साइंस का सेल्फ फाइनेंस के लिए। यहाँ पर पचपन हजार सात सौ सत्तर पर ये जो कि क्लोज हो गया था, इसका परसेंटाइल के मैं बात करूं तो 94.32 रहता है, तभी आप इसके लिए आपको सोचना है। और यहाँ पर देख सकते हो 115 से लेकर 135 के बीच में है, लाइक कर रहा है तो आपको यहाँ पर मिलने की चांसेस पूरी हो जाती है, और इससे ज़्यादा है तो आप श्योर हो जाओ कि यहाँ पर 100% आपको मिल ही जाएगा इस ब्रांच में। उसके बाद मैं बात करूँ फ्रेंड्स सीएससी का एआई यानी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के लिए, तो फ्रेंड्स यहाँ पर जनरल वालों के देख सकते हो 47,155 है। वही परसेंटाइल के मैं बात करूँ तो 95 परसेंटाइल होनी चाहिए। अगर इतना आ रहा है तो फ्रेंड्स आपको मिलने वाला है 120 से 135 के बीच में आपको जो कि मार्क्स होनी चाहिए। इसी ब्रांच के मैं बात करूं जो कि कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग के लिए तो 65,000 के करीब यहाँ पर जो कि रैंक क्लोज हो चुका था, वही परसेंटाइल 93 और मार्क्स जो है 105 से 120 के बीच में लाई करता है, तभी आपको इसी ब्रांच मिलने वाला है। अब मैं बात कर लेता हूँ आईटी लखनऊ जो कि टॉप कॉलेज है यूपी के अंदर स्टेट का, तो इसका हाईएस्ट जो पैकेज गया है 36.8 एलपीए का गया है कंप्यूटर साइंस का। वही एवरेज पैकेज की मैं बात करूं फ्रेंड्स तो 6 एलपीए का गया है। ओके, तो ये आपको जो कि टॉप कॉलेज हो गया आपको आईटी लखनऊ के अंदर। ओके, उसके बाद मैं बात कर लेता हूं जो कि अगला Engineering College है HBTU कानपुर। तो ये जो माना जाता है कि आपको जो यूपी के अंदर है सबसे अच्छा कॉलेज जो माना जाता है जिसमें प्लेसमेंट के मामले में, तो ये इससे माना जाता है यानी HBTU को। इसमें ब्रांच जनरल रैंक वही मैं बताऊंगा, जो कि कंप्यूटर साइंस का देख सकते हो आप, रैंक के अकॉर्डिंग भी आप देख पा रहे हो कि 27,000 पर ये बंद हो गया था 160 पर। तो आप देख पा रहे हो कि यहाँ पर रैंक हो कि 27,000 पर ये क्लोज हो चुका है। लास्ट राउंड का यहाँ पर मैं देखा रहा हूँ। उसके बाद यहाँ परसेंटाइल के लिए 97 परसेंटाइल गया था, इसके लिए मार्क्स आप देख पा रहे हो कि 145 से 165 इसी ब्रांच के लिए तो 40,000। उसके बाद परसेंटाइल आपको होनी चाहिए 95.6 के अप्रोक्सीमेट आ रहा है तो 130 से 150 आ रहा है तो मिल जाएगा। वही यहाँ कॉलेज का HBTU कानपुर के मैं बात करूँ इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का, तो यहाँ पर देख सकते हो 3664 पर ये क्लोज हुआ था लास्ट राउंड का। इसके लिए परसेंटाइल आपको होनी चाहिए 96.4 परसेंटाइल है, तो यहाँ पर आप कर सकते हो 138 से 155 है। तो इतना इतना आपको आ रहा है, इतना परसेंटाइल आ रहा है, इतना आपको मार्क्स आ रहा है, तो आप यहाँ पर एक्सपेक्ट कर पाओगे कि यहाँ पर आपको HBTU कानपुर में मिलने वाला है। इसके हाईएस्ट पैकेज की मैं बात करूँ फ्रेंड्स तो 33.3 LPA का गया है और एवरेज पैकेज जो है 7 LPA का रहा है। इसीलिए यहाँ पर जो कि HBTU कानपुर का जो कि ये आपका रैंक बना और ये इतना आपको परसेंटाइल आता है तभी आपको इस कॉलेज में आपको एडमिशन मिलने वाला है। उसके बाद अगला जो कि आपका कॉलेज आ जाता है AKTU के अंदर, जो कि बाद फ्रेंड्स अगला जो कॉलेज आ जाता है AKTU के अंदर KNIT सुल्तानपुर। तो यहाँ पर आपको एडमिशन लेना है। तो यहाँ पर आपको मैं ब्रांच के बारे में बात करूँ CSE, ECE, IT, ये सब इसलिए मैं ब्रांच के बारे में बात कर रहा हूँ फ्रेंड्स कि इसका हाईएस्ट जो कि कट ऑफ जाता है। वही मैं बात करूं सिविल, मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल या मेटलर्जी वगैरह का, तो इसका काफ़ी लो चला जाता है। यानी कि आपको परसेंटाइल के मैं बात करूं तो 40 परसेंटाइल, 50 परसेंटाइल, 60 परसेंटाइल, यानी कि तीन तीन लाख, चार चार लाख, पाँच पाँच लाख पर चला जाता है वो सब कोर्स। ये मैंने हार्ड जो कि बोल सकते हो कि हाईएस्ट जो कि रैंक और परसेंटाइल के बेसिस पर यहाँ पर होता है। इसीलिए अगर वही मैंने बता दिया कि कंप्यूटर साइंस के अलावा जैसे कि आपको हो गया सिविल वगैरह, मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल वगैरह लोगे तो आपको यहाँ पर 40 परसेंटाइल, 50 परसेंटाइल पर यहाँ पर मिल जाएगा। ओके, इसका देख सकते हो CSE का KNIT सुल्तानपुर का 76,000 गया है जो कि लास्ट कट ऑफ का है। उसके बाद देख सकते हो एक लाख इकहत्तर हजार जा चुका है, चौरासी हजार IT में गया है लास्ट राउंड का। 92 यहाँ पर बना है CSE में, 88 परसेंटाइल आपको जो देख सकते हो EC का है, IT का 91 परसेंटाइल है। वही मैं बात करूं मार्क्स का जो कि पिछले साल के अकॉर्डिंग है एक्सपेक्टेड, तो आपको इतना रहता है फ्रेंड्स तभी आपको यहाँ पर संभव है। इसके हाई पैकेज की मैं बात करूं तो 45 LPA का गया है, वही एवरेज पैकेज जो कि 6 LPA का। ये सारा मैं डाटा बता रहा हूँ इसके Official website से और कटअप वगैरह। ओके, तो आप जाकर ऑफिशियल चेक भी कर सकते हो। उसके बाद अगला जो कि आपको कॉलेज आ जाता है यहाँ पर फ्रेंड्स देख सकते हो BIT झांसी। अगर इसमें आपको एडमिशन लेना है तो कोई और ब्रांच लेना चाहते हो तो आपको मैंने बता दिया कि 40 50 60 परसेंटाइल पर यहाँ पर मिल जाएगा। लेकिन यहाँ पर मैंने बता रहा हूँ कट ऑफ जो जिसमें हाई है, जैसे कि कंप्यूटर साइंस लेने का काफ़ी स्टूडेंट का यहाँ पर डिमांड रहता है, कंप्यूटर साइंस, ECE, IT। तो देख पा रहे हो कि CSE का 76,000 पर एक क्लोज हो गया था 520 पर। वही EC का देख सकते हो एक लाख इक्कीस हजार चला गया था और IT का 86,680 पर।
उसके बाद परसेंटाइल के मैं बात करूँ फ्रेंड्स तो वही सी एस सी का 92 रहता है तो मिल जाएगा 90 ई सी में और 91 आई टी में। इसके लिए आपको यहाँ पर देख सकते हो मार्क्स इतना इतना के बीच लाई कर रहा है तो यहाँ पर आपको 100% मिल जाएगा एडमिशन। इसके हाई पैकेज की मैं बात करूँ फ्रेंड्स तो 60 एल पी ए गया है। वही एवरेज पैकेज की मैं बात करूँ तो 6 एल पी ए का जाता है। तो ये आपका जो कि यूपी के अंदर जो गवर्नमेंट Engineering College है उसका ये देख पा रहे हो कि आपको कट ऑफ है। अगला जो कि लास्ट में बता रहा हूँ, कॉलेज बता रहा हूँ MMMUT गोरखपुर, इसका कट ऑफ किया जाता है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप देख पा रहे हो कि सबसे पहले ब्रांच के लिए मैं बताऊँ कि C S C, E C, I T और ई सी में I O T, internet of things है। तो फ्रेंड्स आगे बढ़ने से पहले यहीं का AKTU यूनिवर्सिटी के लिए एक ऐसे कॉलेज का नाम बता देता हूं जो कि प्राइवेट है। इसका एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट है जिसका नाम है आपको मैं बता greater Noida institute of technology. इसका स्टैब्लिश के मैं बात करूं तो 2001 का है, अफिलिएटेड वही AKTU के अंदर का है। उसके बाद इसके मैं बात करूं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया का मैं बात करूं तो टेन प्लस टू पीसीएम से होनी चाहिए। अगर जनरल ई डब्ल्यू के स्टूडेंट है तो आपको 45 परसेंटाइल होनी चाहिए। वही आप एस सी एस टी के कैटेगरी से बिलोंग करते हो तो 40 परसेंटाइल होनी चाहिए। उसका फी स्ट्रक्चर के मैं बात करूं फ्रेंड्स तो पर ईयर ईयर आपको 2 लाख लगने वाला है समथिंग। उसके बाद इसके हाईएस्ट पैकेज के मैं बात करूं फ्रेंड्स तो फ्रेंड्स तो 70 एल पी ए लगा है जो कि कंप्यूटर साइंस में, वही एवरेज 6 से 7 एल पी ए का जाता है। तो इसका एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक दे दिया हूं, तो वहां से जाकर अप्लाई कर सकते हो। और कोई भी क्वायरी होता है तो वहां पर नंबर भी दिया हुआ है, वहां से जल्दी से जो भी आपको इन्फॉर्मेशन चाहिए कॉल वगैरह कर सकते हैं। ओके फ्रेंड्स, अब मैं बता देता हूं तिरपन एम यू टी गोरखपुर का जो कि सी एस सी का जो कि रैंक है देख पा रहे हो 53,914, ये जो कि लास्ट राउंड का है कट ऑफ। उसके बाद फ्रेंड्स ईसी का देख सकते हो 75,942 पर क्लोज हो गया, आईटी 61,820 पर क्लोज हुआ, ईसी आईओटी देख सकते हो 78,440 पर ये क्लोज हुआ। तो इतना आपको जो कि पिछले साल का है कट ऑफ के मैं बात करूं परसेंटाइल का कि इतना इतना आपको आता है, जैसे कि आपको सीएससी में 94 परसेंटाइल कुछ रहता है तो यहाँ पर होगा 92 परसेंटाइल ईसी में, और आईटी में 93 परसेंटाइल, ईसी आईओटी में 91 परसेंटाइल आता है समथिंग। तो यहाँ पर आपको एडमिशन होगा, इसके लिए आपको इतना इतना मार्क्स होने चाहिए, इतना इतना के बीच आ रहा है तो यहाँ पर एक्सपेक्ट कर पा रहे हो कि आपको यहाँ पर एडमिशन होने वाला है। अब मैं बात कर लेता हूँ इसके हाई पैकेज के बारे में तो 52 एलपीए का गया है, वही एवरेज पैकेज के मैं बात करूँ 3 एलपीए का लगा है। तो ये मैंने आपको बता दिया है कि आपको यूपी के अंदर जो स्टेट के गवर्नमेंट है तो इसके लिए आपको इतना इतना आपको परसेंटाइल होनी चाहिए। ये मैंने बताया केवल C S C, E C, I T के लिए। अगर और दूसरा ब्रांच लेना चाहते हैं, कोई अदर स्टेट्स के हो, सभी स्टूडेंट ले सकते हैं, तो इसके लिए आपको 40 परसेंटाइल, 45 परसेंटाइल, 60, 70 इतना रहता है। तो ये सब कोर ब्रांच में जैसे कि आपको इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल, सिविल, ये सब ब्रांच आपको आसानी से मिल जाएगा। ये मैंने जो कि हाईएस्ट था, हाई कटअप जो जाता है उसी के बारे में बताया।
ओके फ्रेंड्स, कोई भी आपको डाउट रहता है काउंसलिंग के रिगार्डिंग डाउट रहता है तो कमेंट कीजिए, उसका मैं जवाब दूंगा। और मेरे व्हाट्सअप एंड टेलीग्राम ग्रुप में ज्वाइन रहिए। ओके, तो चलते हैं। Thank you so much friends.